नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel exam store. Exam store channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं CTET twenty twenty one को लेकर। जैसे कि आप देख रहे हैं कि इसका नोटिफिकेशन को लेकर लगातार स्टूडेंट परेशान हो रहे हैं। तो एक बार फिर जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं CTET twenty twenty one notification postpone again. तो यहाँ से फिर से एक बार जो है इसका नोटिफिकेशन जो है पोस्टपोन कर दिया गया है। क्या है लेकर परीक्षा को नया अपडेट इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं। तो गाइस, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि Exam store लगातार आपके लिए लेटेस्ट अपडेट व प्रतियोगी परीक्षाओं की भी तैयारी कराता है। तो मैं आपको यहाँ बता दूँ, नोटिफिकेशन जो है अब अगस्त के पहले वीक में जारी किया जा सकता है। तो चलिए खबरों को विस्तार से जान लेते हैं गाइस। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, let started. तो फ्रेंड, आप यहाँ पे देख सकते हैं केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड दिल्ली अस्तोमा सदगम्य CTET. सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक बोर्ड द्वारा नोटिफिकेशन जो है अब अगस्त के पहले सप्ताह में जारी किया जा सकता है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि नोटिफिकेशन जो है अब अगस्त के पहले सप्ताह में जारी किया जा सकता है। नोटिफिकेशन जारी होने के बाद इच्छुक और योग्य अभ्यर्थी N T A dot A C dot in की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर सकेंगे। अब खबरें विस्तार से आप देख सकते हैं। Central board of secondary education C B S E की तरफ से centre eligibility test CTET दो हज़ार इक्कीस जुलाई एग्ज़ाम के लिए नोटिफिकेशन जो है जून में जारी किया जाने वाला था, लेकिन कोरोना महामारी के चलते बोर्ड की तरफ से नोटिफिकेशन को जो है स्थगित कर दिया गया था, जिसके बाद कयास लगाए जा रहे थे कि नोटिफिकेशन ऑफिशियल वेबसाइट पर जुलाई के आखिरी सप्ताह में जारी कर दिया जाएगा। यानी पहले यहाँ पे आपको जून दिखा, फिर यहाँ पे जुलाई की आखिरी सप्ताह दिख रही है, लेकिन अब जुलाई भी बीतने को है और बोर्ड की तरफ से नोटिफिकेशन अभी तक जारी नहीं किया गया है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक बोर्ड द्वारा जो नोटिफिकेशन अब अगस्त के पहले सप्ताह में जारी किया जा सकता है। तो यहाँ से देख सकते हैं जो जानकारी मिल पा रही है वो नोटिफिकेशन जो है आपका अगस्त के फर्स्ट वीक में जो है जारी किया जा सकता है। नोटिफिकेशन जारी होने के बाद इच्छुक और योग्य अभ्यर्थी N T A dot A C dot in की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर सकेंगे और आवेदन का स्टेप जो है एन टी ए की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी दी जाएगी। नोटिफिकेशन में देरी होने से कयास लगाए जा रहे हैं कि जो परीक्षा सितंबर अक्टूबर में होनी थी वे नवंबर दिसंबर में आयोजित की जाएंगी, जबकि रिजल्ट जो है जनवरी फरवरी दो हज़ार बाईस में जारी किया जाएगा। यानी आपकी जो एग्ज़ाम सितंबर अक्टूबर में होनी थी अब वो आप लोगों का नवंबर दिसंबर में होगा और रिजल्ट आप लोगों के जनवरी और फरवरी दो हज़ार बाईस में जारी किए जाएंगे।
नोटिफिकेशन से जुड़ी पल पल की अपडेट के लिए अभ्यर्थियों को जो है ऑफिशियल वेबसाइट को चेक करते रहना चाहिए, साथ में Exam store की घंटी को भी बेल आइकन को प्रेस कर देना चाहिए। आवेदन की योग्यता आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जिन अभ्यर्थियों ने किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातकोत्तर की पढ़ाई पूरी कर ली है वे ctet के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है कि किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातकोत्तर की पढ़ाई पूरी कर ली है वे ctet के लिए आवेदन कर सकते हैं। पीजी डिग्री कोर्स के अंतिम वर्ष की परीक्षा में बैठने वाले ctet के लिए आवेदन करने के पात्र होंगे। तो यहाँ से जो पीजी डिग्री कोर्स के हैं अंतिम वर्ष के यानी फाइनल ईयर्स के जो हैं वो भी परीक्षा में बैठने वाले ctet के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो बहुत सारे स्टूडेंटों की ये समस्या थी कि क्या मैं इस फॉर्म को भर पाऊँगा या नहीं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसके अलावा अभ्यर्थी के पास दो वर्ष का प्रारंभिक शिक्षा के क्षेत्र में डिप्लोमा भी होना चाहिए। अब यहाँ मैं आपको बता दूँ ctet का पैटर्न, पेपर पैटर्न और सिलेबस। तो पेपर फर्स्ट आप देख सकते हैं बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र से जो है तीस प्रश्न पूछे जाएंगे। भाषा फर्स्ट जो है अनिवार्य उससे तीस प्रश्न, भाषा सेकंड जो है अनिवार्य उससे तीस प्रश्न, गणित के तीस प्रश्न और पर्यावरण अध्ययन के तीस प्रश्न। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ctet का पेपर पैटर्न सिलेबस टू के बारे में मैं बता देता हूँ। पेपर टू बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के तीस प्रश्न, भाषा फर्स्ट अनिवार्य तीस प्रश्न, भाषा टू अनिवार्य तीस प्रश्न, गणित और विज्ञान या सामाजिक विज्ञान साठ अंक का, कुल डेढ़ सौ प्रश्न आएंगे, डेढ़ सौ अंकों के रहेंगे। आपको बता दें कि ctet की परीक्षा पास करने वाले अभ्यर्थी केंद्रीय विद्यालय और नवोदय विद्यालय में शिक्षक भर्ती के लिए योग्य होते हैं। तो आप किसके लिए योग्य होंगे? केंद्रीय विद्यालय के लिए और उसके बाद नवोदय विद्यालय में शिक्षक भर्ती के लिए योग्य होते हैं। बिना ctet की परीक्षा पास किए अभ्यर्थी इन कॉलेजों में पढ़ाने के लिए आवेदन नहीं कर सकते हैं। तो देख सकते हैं गाइस, ये रहा ओवरऑल न्यूज़ जो मैंने आपके साथ शेयर की। मैंने साथ में आपको एग्जाम डेट के बारे में बताया, कब तक इसका नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा। साथ में मैंने आपको बता भी दिया कि इसका पेपर का पैटर्न कैसे रहने वाला है और आप किस विद्यालय में जो है पढ़ा सकते हैं। ctet क्वालिफाई करने के बाद से आप मतलब किस विद्यालय के लिए जा सकते हैं। तो पूरी जानकारी इस वीडियो में मैंने आपको दे दी है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।